ख्यात लेके चलो, काईनाथ लेके चलो ख्यात लेके चलो, काईनाथ लेके चलो चलो तो सारे जमाने को साथ लेके चलो चाब नाज़ीन, मगदुम मुईदीन चाब के सुछ तुर्ट शेर के साथ मैं कलकटा कंपोजर्स की इस आज की इम हफिल का आगास करता हूँ मेरा नाम माधवनूर है और वत और नाज़िम मैं आपकी खिदमत में पेश हूँ तो सबसे पहले नाज़ीन हम शुक्रिया अदा करेंगे उन तन्जीमों का जिनके वज़े से आज की ये खुबसूर्ट शाम जो है वो एक तसवर से रियालिटी में मुन्तकिल हो पाई है तो सबसे पहले हम शुक्रिया अदा करेंगे पोईटिक आत्मा का उसके बाद कौफी अन कलाम का अखिल भारती अदब परिशद का और सुखन सराय का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं इन से बहुत सारी अमदाद मिली है हमें और नाजरीन आज हमारी तर्टीब कुछ मुक्तलिफ होगी आज हम बात्चीत और गुफ्तगू पर कम तवज्जू देके बहुत जादा कलाम सुनेंगे क्योंकि हमें पता है कि आप जो शौरा एबाब है उनका कलाम सुनने के लिए बेताब है तो सबसे पहले मैं सभी जो हमारे शायर है उनका एक मुक्तसर सारुफ पर आउंगा और उसके बाद हम कलाम पढ़ना शुरू करेंगे तो हमारी आज की पहली शायरा जो की कलकत्ता कॉंपर्जर्स की बानी भी है महतरमा सपना मूल चंदानी साहिबा इनकी पैदाश अजमेर राजस्तान से है और इन्हों ने इंजिनियरिंग में तालीम ली है और फिलहाल सपना जी बैंगलोर में मुकीम है तो लीनोवो जो की एक बड़ी इंटरनाशनल और्गनाईजेशन है इसमें ये बतौर टेकनिकल आर्किटेक्ट काम करती है कलकत्ता कॉंपर्जर्स जो की तंजीम है जिसने आज की खूबसूरत प्रोग्राम और्गनाईज किया है सपना जी उसमें बतौर मैनेजिंग डिरेक्टर कामिल है और सपना जी का मुक्तसर तारुफ ये है कि ये कई मुशायरे पढ़ चुकी है जैसे जशने रेक्टा कामे रेक्टा पासमाने अदब अर्दू यूनिवर्सिटी ने जो और्गनाईज किया था और पी एल जी ग्रूप का इंटरनाशनल ये मुशायरा इंडो पार्क ये किया बस्द्ध नाजरैन भी मुशाया हो चुकी है और कई सारे रेडियो प्रोग्राम्स में भी परформ कर किया ह्तपना जी आदब आदा आप बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया मादव जी बहुत बहुत शुक्रिया आज आप हमारे साथ जुड़ी है और यह खुबसूरत आइडिया जो है यह आप ही का था तो इसके लिए आपको डबल शुक्रिया आप सभी का शुक्रिया, आप सभी की कोशिश की वज़स से आज ये खुबसूरत प्रोग्राम हो पा रहा है जी बहुत शुक्रिया, तो नाजरीन अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे शायर की तरफ जो की नौजवान शायरों की उभरती हुई आवाज है उनकी नुमाइंदगी करते हैं बखो भी, इनका नाम है डॉक्टर सतीज दुबे सत्यार्थ और इनका तालुक गवालियर मध्यप्रदेश से है, सतीज जी पेशे से एक डेंटिल सर्जिन है और बिजनसमैन भी है रेक्ता पे उनकी कई गजले पब्लिश हो चुकी है जो की दुनिया की सबसे बड़ी उर्दू रिलेटेड वेब पोर्टल है कई सारे मुशायरे मिशाव मुशायरों में ये शिरकत चल चुके है और कई कवी सम्मेलोनों का हिस्सा बन चुके है रेडियो टीवी प्रोग्र चोटी उमर में अचानक जगजीत सिंग सहाब की घजल सुनते हुए वो उर्दू घजल और उर्दू शायरी की महबत में गिरफ्तार हो गए और अभी भी है और हम उमीद करते कि ताउम्र इस खूबसूरत जंजीरों में वो बंद रहेंगे तो सतीज जी आदाब कैसे मिज अब हम बढ़ते हैं हमारी अगली शायरा की तरफ हमारी अगली शायरा है महतरमा तारा इकबाल साहिबा यूपी के शहर राय बरेली में मुकीम है और उन्होंने हिंदी और उर्दू दोनों में में किया हुआ है यहां मैं बताते चलूं कि एक तरीके से गंगा जमनी या मिल बंद किया हुआ है इन्होंने तो यह पेशे से बतौल टीचर गवर्मेंट स्कूल में खिदमतगार है और बकॉल इनके काईरी इनकी एकलौती सहेली है और जब से इन्होंने होश संभाला है वो उनकी हमनवा रही है इनका एक मजमूए कलाम अभी जेरे इशायरा इशायत ह यानि की अंडर पब्लिशिंग है तारा जी आदाब नमस्कार अधाब बहुत शुक्रिया आज हमसे जुड़ने के लिए बहुत-बहुत-शुक्रिया जनाजीन एकराम हम बढ़ते हैं आज के हमारे अगले शायर की तरफ जिनका नाम है मनीश शुक्ला जी और मनीश शुक् के लखनाव में मुकीम है और वो बतौर स्टेट सिविल सर्वेंट हुकुमत हिंद की खिद्बत कर रहे है तो पिछले तकरीबं 20 सालों से वो घजल कहते आ है और कई और बैनल अकवामी नेशनल और इंटरनेशनल मुशायरों में अन्होंने कि की एक हैं प्रक्ति कन अवार्ड इन्हें मिले हुए हैं जिन्में उर्दू अकैडमी उत्रप्रादेश मिरजा गालिब ऑवार्ड फिराग बोरःपुरी ऑवार्ड का भी शम्मार है उसके अलावा यूर अपन सम्मान दो हजार बारा साकिब अवार्ड दो हजार चौदा और नसीम एहमद सिद्धी अवार्ड दो हजार पन्दरा जो फहरिस्त बहुत तवील है कई सारे अवार्ड बिले हैं इने और इनकी शिर्कत नाजरीन जशने आदाब जशने अदब जशने रेखता पासबान अदब और दीगर मुशायरों में रही है इनकी किताबे कई किताबे शाया हो चुकी है सबसे पहले इनकाशियरी मजमुआ खवाब पत्थर के हो गए दो हजार दो में पब्लिश किया गया दो हजार सत्रा में अर्दू अकैडमी उत्तर प्रदेश ने इनके घजलियात की किताब प्रोशनी जारी करो ये पब्लिश की अर्दू नस्तलिक रस्मलखत में और उसी को रेक्ता फाउंडेशन ने रेक्ता वुक्स के सिलसिले के तहट हिंदी में यानि की देवनागरी स्क्रिप्ट में शाया किया गया था मनीश जी आदाब इस्तिकबाल करते हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप सबने अपने सामहीं से रूबर होने का मौका फराम कराया और बड़े हमारे पुराने दोस्तों से मुलाकात कुई है शारिक भाई से आज मुलाकात आप ही लोगों की वज़ रहे गई है तो ये मेरी कोता ही है तारे जो शायर है वो एहले जौक है एहले नजर है और बहुत खूबसूरत महफिल रहेगी आज की तो अगर किसी के तारुफ करने में कोई बुच से भूल हो जाए तो मैं पेशगी मौफी की दर्खास करता हूं तो आईए बढ़ते हैं ह और इनका जो इनका शुक्रिया आजा करता हूँ कि आज इस महिफिल में इन्होंने शिरकत की बढ़ेली से इनका तालुक है और बहुत में अप बढ़ेली का von 2 शायर शाय jetzt Nos जानी जाए और कोई शक नहीं है और नई नसल के कहने वालों में एक बहुत बड़ा नाम है शारिक कहफी साहब का, हम जैसे नए कहने वाले लोग जो आने वाली नसल के स्टार्स जिने हम कह सकते हैं, वो शारिक कहफी साहब के शायरी से मतासिर है, और अगली आने वाली पीड़ी के ये रहनुमा है, ये कहां जा सकता है पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं ये कह सकता हूँ तो शारिक कैफी सहाब के कई मजमुए कलाम शाया हो चुके है देवनागरी और नस्तलिक जो की अर्दूर असमुल खट है अपने तमाशे का टिकट यहां तक रौशनी आती कहां थी दुख कपड़े बदल कर ऐसे कई सारे इनके मजमुए कलाम शाया हो चुके है देखता ने कई सारे किताबे पब्लिश की है इनकी और रेखता के प्रोग्राम में इन्हें हम कई बार देख चुके हैं सभी देख चुके हैं और कई नैशनल और इंटरनाशनल मुशायरों में इनकी शिरकत रही है धुबई में हमें ये मौका मिला था कि सुखनवर बहुत अच्छे मुशायरे में हमने इनकी मेहान नोजी थी तो बहुत भूँष किसमत है कि आज के इस प्रोग्राम में शारिक फिर साहब ने चिर्कत की है तो असल में ये बहुत मतीन और संजीदा किसम की शक्सियत है और इनको सुनना हो तो इनकी शायरी में सुना जाए तो बहुत ज्यादा भोल के मैं वक्त जाया नहीं करूंगा शारीक साथ आदाब कि अधाद आदाब कि आप लोगो ने आप शायर सी वात अगया अपब में पूरे के साथ मैं आप इंठेमयाब हो ये दोआ है जी जी बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया शारिक साहब तो नाजरीन अब हम बढ़ते हैं हमारी इस खुबसुरत शाम की अगले पड़ाव की तरफ जिसका आपको बेसबरी से इंतजार है तो मैं एक शेर से अपने पहली शायरा को जहमते सुखन दूंगा यहां मौत का खौफ यू है सबको यहां मौत का खौफ यू है सबको की जीने की खातिर मरे जा रहे हैं मैं दरख्वाश करता हूँ सपना मुल्चंदानी साहवा से कि हमें अपने कलाम से नवादे सपना जी जी बहुत शुक्रिया माधव जी बहुत शुक्रिया और मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगी पहले तो क्यालकटा कंपोजर्स की टीम का और दूसरे पेज़स का कॉफी महफिल को अपनी महनत से सजाया आप लोगों ने और बहुत अच्छे सुनने वालों तक यह प्रोग्राम पहुचाया गया है तो मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ और आप सब की इजाज़त से मैं आगाज करना चाहूंगी अपने गजल के कुछ अशार का तो शारिक जी जी तारा जी और आप सबी की इजाज़त हो तो मैं जी जी शुक्रिया गजल का मतला देखें के जमाना आज ये कितना अजीब लगता है जमाना आज ये कितना अजीब लगता है वो गुजरा वक्त है लेकिन करीब लगता है जमाना आज ये कितना अजीब लगता है वो गु करीब लगता है शुक्रिया मैं तुझको किस से दुआ में यकीन से मांगू मुझे खुदा भी तो अपना रकीब लगता है हमें हमेशा से आदत है मुस्कुराने की हमें हमेशा से आदत है मुस्कुराने की तो सबको अच्छा हमारा नसीब लगता है वह शक्स सज्दो का भी तो हिसाब रखता है मुझे वह इसलिए इतना गरीब लगता है वह शहिस donation थेग हो शबुराने की वर सबको न हर आदत है और ये शेर देखे कि मर्ज में जिसके ये बिस्मिल हुए थे सब के सब आग्स को यहां पर तबीब लगता है और इसका देखे कि जमाने ने घरी से वक्त माँगा था सब ना आज के वक्त पर है जमाने ने घड़ी से वक्त मांगा था सपना मिला है आज तो इतना मुहीब लगता है क्या बात या बात और एक गयर दफ गजल से कुछ अशार पेश करना चाहूंगी क्या बात है तुम माई को सरशार बनाओगे अच्छा तो गजल को तुम अब शेर सोना ओगे अच्छा तो गजल को तुम अब शेर सोना ओगे उल्फत हो अगर तो तुम सब नक्रे उठाओगे इजज़त हो अगर तो फिर तुम सर पे बिठाओगे कुछ बात मुझे दिल की लिखनी है दिलों पर अब अच्छे से मुझे क्या तुम अब उर्दू सिखाओगे और इसका अखरी शेर देखें कि वो शेर की जो मुझे पर लिखा था कभी तुमने किस को सुनाया है क्या मुझे को बताओगे इमनें एड़ा हिए जरूर में मुझे यहां किसी के लिए भी सवाल हो सकता है वो शेर की जो मुझ पर लिखा था कभी तुमने किस को सुनाया है कि क्या मुझे को बताओं दो वाहआा बहुत बहुत अच्छे, वहुत अच्छे, रहा उच्छे और एक गजल में से कुछ अशार देखें के ये میरी वफा की हुई हार है ये मेरी वफा की हुई हार है इसे तो किसी और से प्यार है ये मेरी वफा की हुई प्वार है उसे तो किसी और से प्यार है मैं रुकसत भी कर दूँ तेरे कहने पर बता क्या तू जाने को तयार है मैं रुकसत भी कर दूँ तेरे कहने पर बता क्या तू जाने को तयार है मेरे इश्क का इल्म होगा तुझे मेरे इश्क का इल्म होगा तुझे ये दिवानगी का ही इजहार है ये मेरा पसंदिदा शेर देखे इस गजल से किसी ने इबादत की होगी यहाँ खिसीने इबादत की होगी यहाँ नहीं तो ये दिल कैसे गुलजार है नहीं करता मतलब के बिन बात भी मुझे तो लगा था वो दिलदार है नहीं करता है, आत भी, मुझे तो लगा था वो दिलदार है, और इसका मक्ता यूँ है कि हकीकत को सपना दिखाया गया हकीकत को सपना दिखाया गया हकीकत का बचना दुश्वार है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया इजाज़त चाब है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया सलाम से नवाजा आपने तो नाजरीन अब हम बढ़ते हैं अपने अगले शायर की तरफ उन्हीं के एक शेर के साथ उन्हें दावते सुखन देता हूँ तब है हासिल पर सुकूं की बात है बस तब है बस जर मका को घर बनाता बच भी जाता जिस खूबसूरत शेर के खालिक जनाब डॉक्टर सतीज दूबे बतखलु सत्यार्थ जी उनको मैं दावते कलाम देता हूँ आएं और अपने कलाम से हमें नावाजे बहुत शुक्रिया सब्सक्राइब को नमस्ते आदाब हाजिर करते हुए आगास करता हूँ मतला मतला देखें की हाब फाब फाब एक ऐसा मैसर हो गया वाब फाब एक ऐसा मैसर हो गया जब का दामन भी मुनववर हो गया वह जो एक पौधा लगाया था कभी अब मेरे कज के बराबर हो गया वाद अच्छा, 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 वाद अच्छा मुद्धतों सूखा रहा सहरासा मैं जब छुआ उसने समंदर हो गया और शेर देखे की जब से शामिल हो गया है मुझमें वो जब से शामिल हो गया है मुझमें वो पहले से मैं और बहतर हो गया बहुत अच्छे बहुत अच्छे जबसे शामिल हो गया है मुझमे वो, सहले से मैं और बेहतर हो गया, वस्ल की हसरत में जिन्दा हूँ मगर, उजर में ये जिस्म पत्थर हो गया, क्या बात हूँ, शाबत, क्या रहां ऐसे, खुब मुहब्बत, खुब महब्बत हूँ, खुब महबबत, एक और गजल से द्ञटार हाजिर करता हूं दिया दौश। अम नए जाविये बनाते थे, आपके वास्ते बनाते थे, जैस्ट्रीया, जैस्ट्रीया, जैस्ट्रीया बनाते थे, आपके वास्ते बनाते थे, कुर्बते दर्मिया बढ़ी अक्सर, जब भी हम फासले बनाते थे, जब भी हम फासले बनाते थे, फिर पलटकर न देखते थे हम, फिर पलटकर न देखते थे हम, आप जब रास्ते बनाते थे, फिर पलटकर न देखते थे हम, आप जब रास्ते हम तो दिल की सलामती के लिए इश्क में दाइरे बनाते थे हम तो दिल की सलामती के लिए इसमें दाइरे बनाते और शेर देखें कि आखों में चेहरा तो हमारा था पिर वो जाने किसे बनाते थे खुब महबद आप तब की खुब महबद जिस गजल के शेर से मेरा तारूफ कराया था मादो भीया ने वो गजल हादिर करता मतला देखें कि कर ये नुस्खा आजमाता पच्भी जाता कर ये नुस्खा आजमाता पच्भी जाता मैं अगर पागल हो जाता पच्भी जाता कर ये नुस्खा आजमाता पच्भी जाता मैं अगर पागल हो जाता मट गया घुट गुट के मैं कोहे अलं में काट कर रस्ता बनाता पच्भी जाता मर गया घुट घुट के मैं कोहे अलम में काट कर रष्टा बनाता बच भी जाता एक तरफ जिलत थी तो दूजी तरफ मौत एक तरफ जिलत थी तो दूजी तरफ मौत तरफ मैं अपना जो जुकाता बच भी जाता अच्छा है बहुत हो और शेव देखें कि था निशाने पे शिकारी के पता था मैं सजर से उड़ जाता बच भी जाता यह शुक्रिया तरफ मैं सजर से उड़ जाता बच भी जाता उम्र भर खुद को संजोता ही रहा मैं उम्र भर खुद को संजोता ही रहा मैं दोनों हाथों से लुटाता बच भी जाता बच भी जाता बच भी जाता ही जाता ही रहा मैं अब अकेला हूं जहां पर अझुमंत थी वक्त पर घर लॉट जाता पच्छ भी जाता जा वाव जा बात शुक्रिया शुक्रिया खुब महबबद और गजल का अखरी शेर की सब है हासिल पर सुपू की बात है बात तब है हासल पर सुपू की बात थैबश गर्मता को घर बनाता वच भी जाता वाँ बहुत बहुत और आखिर में एक गजल के चंद अशार हाजित करता हूं पिर जहमत थे तमाँ शुक्रिया तुम हो मैं भी हूं और खामोशी भी है तुम हो मैं भी हूँ और हामोशी भी है दिल में सुकू है और बेचैनी भी है आप क्या कहूँ जिंदगी तेरे सितम खाहिश भी है तू और मजबूरी भी है वहाँ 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 और कातिल भी वही यह इश्क चारा गर्भी बीमारी भी है अच्छा है वाँ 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 लेहर सुप्रिया मष्क वह है और कातिल भी वही यह इश्क चारा गर्भी बीमारी भी है और गजल का रख्री से देख लेंकि असरात यह शरात यह भी Bird तर्गोषी भी है और मिहाँ तनहाई वाँ Promise क्याॉ बहुत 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 क्या कहने जती जी बहुत अच्छे शेयर पुड़े हैं आपकी शायरी बाकमाल है और सभी की भरपूर दाद इसकी सनद है तो बहुत मुबारक बार और आपकी अजाज़त से अब मैं अगली हमारी जो शायरा है मौतरमा तारा अकबाल साहिबा तरफ क्या से मैं इन्छावत जावत अच्छण देता हो। कुछ दूर तलख तो मेरे हम राह चलो तुम। कुछ देर तलक तो मुझ होने का गुमा हो। वहाँ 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 वहें shotgun मोह्तर महत्राः अक्बाल साहिबा को मैं दा crave Teacher हुआ हुआ है शुक्या और दिश्य को पर पर बैटे जैसे हैं वाप बहुत दिनों बाद आपकी सूरत रहतने को मिली है कैसी है आप फरास कैसे हैं बहु कैसी है सब खरियत अच्छे हैं आज अच्छा लगाए आप सब को सामने देखें बस बिर्दानी के लिए बाचाला हुगे सतीज भाई को और मादव जी को और सपना जी को इसके लिए शुक्रिया इनों ने इसके निकात खड़ाया कि हम लोगों पर उबरो होने का मौका मिला जी इर्शाद शारीब भाई एक इजाज़त के साथ चांद शार अच्छार अच्छा जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी इर्शाद एक मतला और एक शेज़त अब आप जरा साबना है यह जो वह है ल थोड़ा सा पीछे कर लेजिए यह यह जी इर्शाद अब आप अच्छी शारी और अच्छी तूरत दोनों से हमारे जो सामईन हैं उनको महसूद होने का मौका दीजिए ना इर्शाद अजने सफर से पहले देखो अजने सफर से पहले देखो क्या क्या करना पड़ता है अजने सफर से पहले देखो क्या क्या करना पड़ता है मन्जर मन्जर शेहर का उसके आंक में भरना पड़ता है वाँ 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 क्या कहने क्या कहने क्या कहने क्या कहने वाँ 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 अजने सफर से पहले देखो क्या क्या करना पड़ता है वाव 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 तुमने तो सावान समेटा दूर कहीं परदेश बसे तुमने सावान समेटा दूर कहीं परदेश बसे हमसे पूछो उन गल्यों में हमको गुजरना पड़ता है वाँ वाँWowWowWowWowWowWowWowWowWowWowWowWowWowGive वाँव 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 से पूछो उन प्था हुआ हमसे पुछो नहीं है का आरा जी क्या केने सुपान अला सुपान अल्ला से ला मत रहे है वाँऑ वाँऑव वाँबंầबं हमें लग रहे हैं कि आप है हमारे साथ तक बहुत अच्छा शेर है निवाइं जिन्दावाद बहुत अच्छा न सिपूचो उन गलियों में हमें घुजरना पड़ता है वाँ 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 मन्जिर करना पड़ता है और एक उसी मुखन के चमशार है कि दिखता ही कि यह नगें तो फकर पढ़ाती है फिर पढ़ें आप आवाज नहीं आ रही इतरा आपकी आवाज थोड़ी तारा जी तूटके आ रही है यह फिर से पढ़ें आप यह नगें तो फकर रोशनी बढ़ाती है वाज अच्छा शेर है जी जी आपके शेर भी पढ़ा हुआ है नहीं था चेश में तर चिपाती है बहुत हो नहीं तुझे चेश में तर चिपाती है और यह हगस हगस के मौसम जहां से आते हैं यह हगस हगस के मौसम जहां से आते हैं वहीं से बारिशें आखें कशीद लाती है बहुत हो वहीं से बारिशें कशीद लाती हैं और यह सहान हैं तो शनासा है मेरे बजपन के मुझस के लिए मुझस के लिए नाम से बुछाती है क्या बाद? तुम्हारे याद के एक गुम्शिदा जजीरे से धले जो शाम तो अभी सदाएं आती है धले जो शाम तो अभी सदाएं आती है ये एनकें तो सकत रौशनी बढ़ाती है नहीं था इल्म मुझे चेश्मे तर चुपाती है दूसी खजल के चल शाम और देखें कि वह शुब्याद का ये घजल मरेश भी आप अपनी घजल में अटके है मैं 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 ध्यान से सुन रहा हूँ मुझे कुछ अच्छे अच्छा अशार की तलाश है आपकी शाहरी में हमतन गोश इर्शाद कभी हसे तो कभी जार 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 रोएं आपकी हसे तो कभी जार जार रोने लगे रोने लगे थे खवालों में तो कभी तो कभी जार-जार रोने लगे लिच्ट हान तुम्हारे आवाज कट रही है तरहा कूझ आपकी पूदी आवज कर रही है हरा फ्र से पढ़े ये शेटा है ये आवाज कट रही है तरहा बहन आप ये शेर पढ़ें दुबारा से तो नेट की प्रॉलम हो रही है आप कि यहां कुछ है कभी हसे तो कभी जार-जार रोने लगे तेरे हवालों में हम भी शुमार होने लगे और लिपट के पैरों से खुद मेरे खार रोने लगे ये पैरों से खुद मेरे खार होने लगे ये कैसे कैसे मेरे खम गुसार होने लगे वाँ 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 कैसे मेरे गम उतार के लगेंगें को झाल Everything You कुझे देखें हुए ज़माना हुआ कि धुमले धुमले से नकष निगार होने लगे। आय navigate। मません कि पलड़ कि आए तुझे ज़माना हुआ कि धुमले धुमले से नकष निगार हो चुमख नहीं bé। और मुझे कुछार दे ए वहशते शर्वे हिज्रां की उंगलियों पे सितारे शुमार होने लगे मुझे कुछार दे ए वहशते शर्वे हिज्रां की उंगलियों पे सितारे शुमार होने लगे और तुझे खबर भी तुझे खबर भी है कुछ कारवाने दर्श्टे खिरत कि नक्षपा तेरे सर्फे गुबार होने लगे यह गुमानी की है कौन सी जगे तारा यह खुछ गुमानी की है कौन सी जगे तारा कि खज़ कला—कि कि खुद कलामी में कौलो करार होने लगे कभी हसे तो कभी जार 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 रोने लगे तेरे हवालों में कि खुद करें लगे तो अधार करें अधार करें इसक्षार जार जार करें तो जार करें अधार इस यह वजल का मतला कुछ ऐसे एक जहां में सब्सक्राइब हूँ मैं जहां मैं सबसे अमीर हूँ तेरे दर्द की मैं असीर हूँ और मुझे नक्ष पासे कशीद कर मुझे नक्ष पासे कशीद कर रह बजरक का खमियर हूँ पहां से कशीद कर तेरे रह बजरक का खमियर हूँ अभी देख भी जघौर से तब इरेगी जगवर से तगैज की मैं नजीर हूँ और है जहां जहां तिरा तशक्रा मैं वही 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 पुकसीर हूँ वहीं वहीं के कसीर हूँ वह मेरे खुछ भुमा तेरी खेर हो कि मैं आइने के लकीर हूँ मैं आइने के लकीर हूँ के मैं आइने के लकीर हूँ हुगज़ लन क्यों निए शर्चमी मैं अशीर हजड़त मीर हूँ हुआँ वाओ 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 इस दिनकाम्ह जल कर्म में जल कर लिन की नदीर वाँ मैं दूहे की एक लखी। मैं दूहे की एक लखी। मैं हुछारा कोई गुद्भुपूआ वहुआ नबद रे में रूही हुआ वाँ क्या बान तरे दर दी क्या खोग मुझे नक्षिपाद के शुश्च कर प्रहिजजर कर भी विए वबद रहे हुआ बहुत को कमाल बहुत को खोगा रहे हैं ते अच्छे शिर पड़े आपने बहुत को सुधानल्ब तारा जी क्या कह बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आपका तारा जी मैं एक बतौर अधना सा सामईन कुछ अपने तासुरात पेश करना चाहूंगा कि आपके जो शेर थे उसमें ऐसासाथ की जिद्दत भी है और घजल की रिवायत भी है दोनों बरकरार है बहुत मुबारक बाद आपको बहुत अच्छा लगा आपका कलाम से तो अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले महतरम शायर की तरफ उन्हीं के एक शेर से मैं उनको दावते कलाम देता हूं हमारे तूटने को हाथसा समझा गया लेकिन हमारे तूटने को हाथसा समझा गया लेकिन हमारे तूटने से रास्ता तैयार होना था शेर के खाले महतरम जनाब मनीश शुकला जी को मैं दावत सुखन देता हूँ मनीश शुकला जी आदाब आपके सभी सुनने वालों को मेरा आदाब और बहुत शुक्रिया आपने एक खुबसूरत ये मौका फरहाम कराया कि हम लोगों ने बहुत खुबसूरत शायरी सुनी सपना जी के शेर और सतीश जी के शेर पहली बार सुनने का मुझे मौका मिला लेकिन बहुत खुबसूरत कलाम आप पढ़ते हैं भई, भगवान आपको और अच्छे शेरों का खालिक बनाए और तारा बेहन तो हमारी बहुत अच्छी शायरा ही है, हम लोग नाज करते हैं कि जो हमारी जो खवातीन हैं, उनकी इस्जत रखे हुए हैं, बड़े इल्जाम मैं बहुत जल्दी निप्टाओंगा, मैं दो एक घजलें पेश करूँगा, मैं सुनना चारा हूँ आप से कुछ नए शेर, किताब लेकर बशाओं मैं तो, मैं कुछ नए शेर सुनने के लिए बैठा हूँ, इतनी देर महनत मैंने इसलिए की है, कि आपके शेर कुछ सुनन मैं बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया, भाइ, बाकी वो जो मेरे जो शेर है मिशारों में और यूट्यूब अगरा बे तो आपनों ने पन्टक्टियों मैं कोशिश करूँगा कि कुछ नए शेर पढ़दू जो अभी तक मिशारों में नहीं पढ़े है, यू देखे ए तो मिशारों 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 मि तुमने जिससे निजात चाही थी वो मरज ला इलाज कैसा है और हम जिसे तोड़ते हुए तूटे हम जिसे तोड़ते हुए तूटे अब वो कोहना रिवाज कैसा है हम जिसे तोड़ते हुए तूटे अब वो कोहना रिवाज कैसा है और हम तो बेदखल हो चुके कपके अब ये हम पे खिराज कैसा है हम तो बेदखल हो चुके कपके अब ये हम पे खिराज बहुत शुक्रिया शरीक भई अब ये हम पे खिराज कैसा है और हमने तुझ में मिला दिया खुद को हमने तुझ में मिला दिया खुद को देख तो इमतिजाज कैसा है हमने तुझ में मिला दिया खुद को हमने तुझ में मिला दिया खुद को देख तो इमतिजाज कैसा है और हम कहीं दर्ज ही नहीं इसमें हम कहीं दर्ज ही नहीं इसमें हम कहीं दर्ज ही नहीं इसमें आपका इंदराज कैसा है हम कहीं दर्ज ही नहीं इसमें हम कहीं दर्ज ही नहीं इसमें आपका इंदराज कैसा है और पूछती है लहद की खाक मनीश पूछती है लहद की खाक मनीश आपका तखताज कैसा है पूछती है लहद की खाक मनीश किया कहने है कि अच्छती है लहत की खाक मनीश आपका तखत ताज कैसा है उच्छिये तो मिजाज कैसा है उच्छिये तो मिजाज कैसा है उच्छिये तो मिजाज कैसा है खलका बहुत शुक्या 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 बहुत शुक् जानकर दश्टे जुनूने इश्क का मारा हमें, रास्ता दिखला रहा था रात का तारा हमें, यू तो हमें सब जाविये मालूम हैं, दर्द के यू तो हमें सब जाविये मालूम हैं, बस कभी मिलता नहीं हैं दर्द का चारा हमें, दर्द के यू तो हमें सब जाविये मालूम हैं, बस कभी मिलता नहीं हैं दर्द का चारा हमें, और अब्तिदा में हम समंदर भी थे मीथे ही मगर अब्तिदा में हम समंदर भी थे मीथे ही मगर रफ़ता रफ़ता कर दिया है वक्त ने खारा हमें अब्तिदा में हम समंदर भी थे मीथे ही मगर रफ़ता रफ़ता कर दिया है वक्त ने खारा हमें और हम तो इस बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया कि अब्तिदा में हम समंदर भी थे मीठे ही मगर रफ़ता रफ़ता कर दिया है वक्त ने खारा हमें हम तो इस दुनिया के पेचो खम से आजिस आ गए हम तो इस दुनिया के पेचो खम से आजिस आ गए आप चाहें तो समझ सकते हैं ना कारा हमें हम तो इस दुनिया के पेचोख हम से आजिस आ गए हम तो इस दुनिया के पेचोख हम से आजिस आ गए आप चाहें तो समझ सकते हैं ना कारा हमें और शारी भाई शेर देखें कि हम तिलस में जिन्दगी के खौफ से मर जाएंगे हम तिलस में जिन्दगी के खौफ से मर जाएंगे और सब को ये लगेगा मौत ने मारा हमें हम तिलस में जिन्दगी के खौफ से मर जाएंगे और सब को ये लगेगा मौत ने मारा हमें हम तिलस में जिन्दगी के खौफ से मर जाएंगे और सब को ये लगेगा मौत ने मारा हमें हम तिलस में जिन्दगी के खौफ से मर जाएंगे और सब को ये लगेगा मौत ने मारा हमें और रात का पिछला पहर है अब इजासत दीजिए रात का पिछला पहर है अब इजासत दीजिए वरना फिर कहने लगेंगे लोग आवा रहा हम रात का पिछला पहर है अब इजासत दीजिए रात का पिछला पहर है अब इजासत दीजिए वरना फिर कहने लगेंगे लोग आवा रहा हमें हम किसी दिन आस्मा की सिम्त चल देंगे मनीश हम किसी दिन आस्मा की सिम्त चल देंगे मनीश तक रहा है कुछ दिनों से एक सयारा हमें हम किसी दिन आस्मा की सिम्त चल देंगे मनीश तक रहा है कुछ दिनों से एक सिया रहा हमें जान कर जश्ते जुनुने इश्ट का मारा हमें रास्ता दिखला रहा था प्रात का तारा हमें ये खज़र और पेश कर दूम मैं अगर वक्तो थो ये ये कि तुमको दुनिया का तलबदार नहीं होना था तुम को दुनिया का तलबदार नहीं होना था। पास जाना था गिरफ्तार नहीं होना था। तुम पे पत्थर ना उठा ले ये जमाने वाले तुम को मजनू का तरफदार नहीं होना था वृशत के ठिकाने बूंडे हमने चहरों में ही वेशत के ठिकाने डूंडे हमको सहरा का अजादार नहीं होना हमने शहरों में ही वहशत कि ठिकाने दूले बहुत शुक्रिया शारिक बहुत शुक्रिया जजाक अल्ला बहुत शुक्रिया हमने शहरों में ही वहशत कि ठिकाने दूले हमको सहरा का अजादार नहीं होना था और अपनी आखों पे भला कैसे भरोसा कर ले अपनी आखों पे भला कैसे भरोसा कर ले चांद दिन में तो नुमूदार नहीं होना था अपनी आखों पे भला कैसे भरोसा कर ले अपनी आखों पे भला कैसे भरोसा कर ले चांद जिन में तो नमूदार नहीं होना था और खान काहों के लिए हमने सजाई बजमे खान काहों के लिए हमने सजाई बजमे बादशाहों में हमें खौर नहीं होना खान काहों के लिए हमने सजाई बजमे बादशाहों में हमें खौर नहीं होना था और हमने महफिल में सरे आम खताएं कर ली हमने महफिल में सरे आम खताएं कर ली हमको खिल्वत में गुनहगार नहीं होना हमने महफिल में सरे आम खताएं कर ली हमने महफिल में सरे आम खताएं कर ली हमको खिल्वत में गुनहगार नहीं होना था और इश्क वालों को कभी रास ना आना था जुनू अकल वालों को कभी रास ना आना था जुनू इश्क वालों को समझदार नहीं होना था अकल वालों को कभी रास ना आना था जुनू इश्क वालों को समझदार नहीं होना था तुमको दुनिया का तलबदार नहीं होना था पास जाना था गिरफतार नहीं होना था बहुत शुक्रिया था बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया वैस बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया मनीज जी आपने बैठली कलाम से हम सभी को नमाजा बहुत शुक्रिया आपका नहीं बहुत शुक्रिया आप दो लोगा अब हम चलते हैं हमारे आखरी शायर की तरफ उन्ही के एक शेर से मैं उनको दावत दूँगा कि फिर मुलाइजा फरमाए कैसे तुकडो में उसे करलू कुबूल कैसे तुकडो में उसे करलू कुबूल जो मेरा था कभी कैसे तुकडो में उसे करलू कुबूल जो मेरा सारे का सारा था कभी खुबसूरत शेर के खालिक जनाब शारिक कहफी साब को मैं दावत सुखन देता है जनाब शारिक कहवी साथ जी मनीश सुनी है जी हमतन गोश मैं इज़ार में हूँ सर्थ असलिए आप ये किताब लेके बैठ गया हूँ मगर ये किसमें किताब में वो गज़ने सना रहा हूँ मैं जो के जो जादा मशूर नहीं है ना अब हो जाएंगी आप जो शेर पढ़ते हों मशूर होने के लिए ही कहते हैं आप उस क्याने से मेरे कोई अकेला नहीं होता क्या बड़ा अलग अंदाज शारिक भए आपका बात कहने का जिन्दा बात है वाँ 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 इनसान की इतनी तो समझ हो ही गई है दोबारा किसी से मेरा जगड़ा नहीं होता वाँ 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 क्या कहने सुवानलाई सुवानलाई क्या कहने भई जिन्दावाद है क्या अच्छा शेर है वाँ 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 इनसान की इतनी तो समझ हो ही गई है वाँ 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 दोबारा मेरा जगड़ा नहीं होता क्या कहने शारिक बाई वाँ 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 इनसान की इतनी तो समझ हो ही गई है दोबारा किसी से मेरा जगड़ा नहीं होता जगड़ा नहीं होता और ये शेर खास औरते देखिए बहुत नाजुकता कि एक रात की तकलीफ ने समझा दिया हमको एक रात की तकलीफ ने समझा दिया हमको जिन मत से बड़ा कोई दिखावा नहीं होता अहाँ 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 वाँ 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 सब्हानल्ला, सब्हानल्ला, क्या अच्छा है, वाँ, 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 वाँ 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 नहीं होता क्या कहने है शारिक बई क्या कहने है सुभानला मदा आ गया वह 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 तैयार का मतलब कहीं जाना नहीं होता क्या कहने है शारिक बई वाँ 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 कोई अकेला नहीं वाँ क्या अच्छी ख़देले कहा छुपा के रखी वी थी आपने इसको सुना नहीं दिया क्या क्या है यहाँ वाँ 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 मिज़ा आगया और तुने थुटले की शिख的話 थोड़ा हमारे एक लफ जिसमें ऐसा आगए है जो हम आम तोर पे इस्तमाल नहीं करते हैं बहराल वो समात फर्माएं देखिए कैसा है कि अचानक हो गईी नुक्ते की बाते हैं हम अचानक हो गईी नुक्ते की बाते हैं हमारे दर्मिया पैसे की बाते है वाह, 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 वा क्या कहने क्या कहने चानल शिखा लाई बहुत पहले की बाते हैं यहां हर वक्त कोई मर रहा हो जहां हर वक्त कोई मर रहा हो वहां करते नहीं मरने की बात रहा हो वहां करते नहीं मरने की बात रहा हो वहाने से सुनाया हाल अपना कुई तुछ से तेरे जैसे की बात वाँ वहाँ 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 करते हैं वाई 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 जाने की जलदी है कोई, व아 वा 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 वा.ины घर को छोड़कर जाने कीW देख लेंगे किसी से खपा मैं हुआ ही नहीं। किसी से कफा में हुआ ही नहीं कभी मुझको ये हक मिला ही नहीं रवा यूही रहना है मेरा नसीब रवा यूही रहना है मेरा नसीब दिखर जाओं इतनी हवा ही वाव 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 दिखर जाओं इतनी हवा ही नहीं दिखर जाओं इतनी हवा ही नहीं रवा यूही रहना है मेरा नसीब दिखर जाओं इतनी हवा ही नहीं कई बार गुजरा बराबर से मैं कई बार गुजरा बराबर से मैं कई बार गुज़रा बराबर से मैं उसे मेरा धोका हुआ थी वैए है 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 क्या किया अच्छे च्छे शेर पढ़ रहे है शारिक भाई वाई मज़ा आ गया वाई कई बार गुज़रा बराबर से मैं उसे मेरा धोका हुआ ही नहीं दुनिया ने तै की है मेरे लिए तै की है मेरे लिए तै की मेरे वो सजा ही नहीं वाई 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 चो दुनिया ने तै की है मेरे लिए तै की मेरे वो सजा ही नहीं ते की मेरे वो सजा ही नहीं रुके ही कहा शाथ लेने को हम रुके ही कहा साथ लेने को हम जो उसने कहा वो तो ना ही वाँ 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 रुके ही कहा साथ लेने को हम जो उसने कहा वो तो ना ही बहुत अच्छे है किसी से खफा में हुआ ही मतला बहुत प्यारा इशारी भाई वाई किसी से खफा में हुआ ही नहीं कभी मुझको ये हख मिला ही नहीं वाई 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 क्या कहने है सुवानला बिकर जाओ इतनी हवा ही नहीं क्या अच्छे शेयर सुनाए है यार वाई मदा आगया वाई मदा आगया वाई शारी भाई क्या नहीं मेरे लिए तीनों घजलें चारों घजलें जो आपने सुनाई सब नहीं थी वह इसे लिए मैंने इसे ही पड़ी आप जिनदा बाई बहुत बहुत शुक्रिया आप बहुत शुक्रिया इतनी प्यारी शायरी कि इसके बाद कुछ कहना बेवकुफी होगी तो ऐसी बेवकुफी में मैंने ही करूंगा लेकिन एक वाकिया मैं यहां बताते चलू की छोटा मुव बड़ी बात लेकिन जब महफिले होती है तो महफिलों में दो किसंदाद होती है लोग एक होता है कि अशार पढ़ने के बाद लोग वावा करते हैं और तालियों से और वावाई से जो हाल गरज उटता है दूसरे किसंदाद होती है खामोशी और वो खामोशी की दाद जिनको मैंने लेते हुए सुना वो शारिक कहफी साहब वाहिद ऐसे शायर है कि मेरे नहीं तो उन्होंने बहुत सारे लोगों ने मुझे यह कहा कि यार हम इनके कलाम में इतने खो गए कि हमें दाद देने का होशी नहीं रहा तो मेरा ख्याल है यह सब्सक्राइब नाजरीन तो हम अब इस प्रोग्राम के आखरी मरहले को पार कर चुके हैं तो हजब रिवायत मैं सभी का शुक्रिया अदा करता हूं सपना जी और सटीश का सटीश जो मेरा चोटा भाई है उसका कि उन्होंने खूबसूरत महतल का तसमुत कि यहां पर मादव जी माफ मौफ कीजिए मैं आपको रोप रही हूं बीच में लेकिन आपसे दरफास्त है कि हम सभी जानते है कि आप जितने अच्छे नाजम है उतने अच्छे सुखनवर भी है तो हम चाहेंगे आपसे भी कुछ सुनना और मैं समझती हूं कि सभी चाहेंगे आपसे भी कुछ सुनना। पहला कि मैंने सबसे पहले अपना कलाम पढ़ना चाहिए था जैसे मनीश सहाब ने अब तहां लेकिन आ मैं गजल का मतला और चंशेर आपके पेशे खिद्बत करता हूं और उसके बाद आपकी जहमते तमाम इर्शाद इर्शाद इस आप कि मतला मुलाज़ा फर्माईए की एहवाल रंज बजम में कहना मुहाल है एहवाल रंज बजम में कहना मुहाल है कहते हैं खूब शेर कहा है कमाल है कहना मुहाल है कहते हैं खूब शेर कहा है कमाल है और मतलए सानी मुलाइजा फरमाए कि कितना हसी अरूज है कैसा जमाल है कितना हसी अरूज है कैसा जमाल है लेकिन अजल से तै है कि एक दिन जवाल है और शेयर बतौरे खास के शायद वो एक सराब है लेकिन मैं क्या करूँ शायद वो एक सराब है लेकिन मैं क्या करूँ अपना वही तो दश्ट में पुरसाने हाल है वह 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 रब लालमीन ये कैसा स्वाल है वाँ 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 कों है बहुत अच्छे मादो जी क्या कहने पहुत श्क्रिया और अगला शियर मुलाइदा फरमाए कि पहचांता में शक्ल दगाबाज की मगर पहचानता में शक्म दवाबाज की मगर चहरे पे हर किसी ने लगाया गुलाल है दवाबाज की मगर चहरे पे हर किसी ने लगाया गुलाल है और आफ़ी शेयर मुलाज़ा परमाईए कि डरने का दे दिया है वबाने नया सबब जरने का दे दिया है वबाने नया सबब बाकी हरे खौफ यहां हजबे हाल है बाकी हरे खौफ यहां हजबे हाल है बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया सभी का बात हो बात हो बात हो तो नाजरीन इसी के साथ मैं सभी शायरों का बतौरे खास महतरमा तारा अकबाल साहिबा का मनीश शुकला जी का और जनाब शारिक कहपी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ और कलकता कंप बसुरत महफिल को अंजाम दिया तो सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया सपना जी सतीज जी आपता फिर एक बार शुक्रिया तो इसी के साथ माधव नूर मैं आप और आप सबसे जाज़त चाहता हूं नमस्कार, आदाब, सस्रीयकाल आप सब अपना ख्याल रखे, खुश रहें, सलामत रहें को शुक्रिया तो अधर भाद हो आदू